सेवा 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 जोहार सगा पाड़ियों। आइए हम आप, आपको आज संग्राम शाह जो गोंडों के महान प्रतापी राजा थे, उनके सबसे सुरक्षित किले जो आज भी अपनी लगभग 90 प्रतिशत सुरक्षित अवस्था में है, उसको आपको दिखाते हैं। और हम शुरुआत करते हैं उस किले के दक्षिण पश्चिमी छोर पे बने हुए इस वॉचिंग टावर से, जिसे हम बुर्ज कहते हैं। ये सुरक्षा टावर है और इस सुरक्षा टावर की पोजीशन जो है दक्षिणी पश्चिमी छोर पे है और इसके पीछे आप देख सकते हैं पश्चिमी छोर की पूरी दीवार की बाउंड्री जा रही है। उसके पीछे जंगल का हिस्सा है और आप उस जंगल के पेड़ों के बीच से पश्चिमी छोर को देख सकते हैं किले की। और इस किले के पीछे के हिस्से को आपको मैं दिखा रहा हूँ और फिर मैं आपको इस तरफ से आगे की तरफ ले चलूँगा। और आप देख सकते हैं किला की जो सुरक्षा दीवार है वो लगभग पंद्रह फीट चौड़ी है, जिस पे लगभग आप कार चला सकते हैं, इतनी चौड़ी है ये दीवार। और ये उनका जो है पेन थाना है और इस पेन थाना के जो है इनके इसके पीछे दीवार आप देख सकते हैं। आप इन क्षेत्रों को देखिए, यहाँ से बाहर के दुश्मन को गोली तो मारी जा सकती है दोनों सिरों से, लेकिन बाहर का दुश्मन किले के अंदर के किसी भी व्यक्ति को छू भी नहीं सकता है। तो ये सुरक्षा का जो इंतजाम किया गया, आप देख सकते हैं नीचे, यहाँ से नीचे के खड़े किसी व्यक्ति को आप शूट कर सकते हैं या उसे मार सकते हैं तीर धनुष से या किसी भी, लेकिन बाहर का व्यक्ति आप पे कभी भी अटैक नहीं कर सकता क्योंकि उसकी गोली दीवार से टकरा जाएगी। तो ये सुरक्षा दीवार के छोटे छोटे छिद्रों को आप जो दे, देख रहे हैं, ये बेहतरीन सुरक्षा के नमूने हैं जो आज भी अपनी वास्तविक दशा में मौजूद हैं। हम इस पेन थाना के पीछे जो आपको एक मंदिर की शक्ल के गुंबद के शक्ल में दिखाई दे रहा है, उसके पीछे से आपको ले चलते हैं और देखते हैं किले का पिछला हिस्सा। आप देखिए क्या खूबसूरत किला है, जिसकी दो मंजिला इमारतें आपको दिखाई पड़ रही हैं और जो पूरी तरह सुरक्षित अभी भी दिख रहा है। कहीं से भी कोई दीवार का हिस्सा आपको टूटा हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। जहां तहां आपको छेद दिखाई दे रहे हैं जहां से बंदूकें चलाने के लिए सेना के जवान तैनात रहते थे। और अगर आप इस बाउंड्री पे चलते चलते आप देखें पीछे की तरफ, तो आपको पश्चिमी छोर की वो बाउंड्री दूर जंगल में दिखाई पड़ेगी।
और ये अब आप अच्छी तरह से देख सकते हैं वॉच टावर पे खड़े हुए व्यक्ति को और उसके नीचे जो बना हुआ आपका पेन थाना है। और इस पेन थाना में जाने से पहले आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पानी की व्यवस्था की गई, जिससे आप स्नान करके और ये बावड़ी कह सकते हैं या एक डीप कुआँ है, वेल है, जिसके अंदर आप देखिए कि अंदर की भी किले के अंदर से यहाँ तक आने की भी व्यवस्था है। तीन मंजिला कुआँ रहा होगा ये, जिसमें कि दो मंजिल आप देख सकते हैं और तीसरी मंजिल में बनी हुई खिड़कियाँ और दरवाजे देख सकते हैं। मैं जूम करके आपको दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, आप अगर पानी देखिए, पानी के अंदर बने दरवाजे देखिए और ये दरवाजे आपको उस किले के अंदर से, ये किला देखिए पीछे कहाँ है, ये देखिए ये किला है, ये किला है और इस किले के नीचे से इस कुएँ तक आने के लिए देखिए कैसे दरवाजे बने हैं। तो रानी लोग यहाँ तक आके स्नान कर सकती हैं सुरक्षित ढंग से। और इस किले के साथ में मैं आपको ले चलता हूँ, इसका भित्त देखिए, इसका आप इसके पीछे से अब हम एंट्री ले रहे हैं आपको इस किले के, और पश्चिमी से अब पूरब की तरफ चलेंगे आपको लेके। आप देखिए इस किले की सुरक्षा चक्र की कितनी सुरक्षित है। और मैं दीवार पे चल रहा हूँ और दीवार देखिए कितनी चौड़ी दीवार है और जगह जगह ये खिड़कियाँ बनी हैं जहाँ से हम बाहर की दुनिया का नज़ारा ले सकते हैं। आप देखिए बाहर के जंगल यहाँ से हम आपको दिखा रहे हैं, ये बाहर का नज़ारा है। ये खिड़कियों के से आप इस नज़ारे को देख सकते हैं। और यहाँ से आपको फिर मैं अंदर ले आ रहा हूँ। ये बाहर की दुनिया से अंदर की दुनिया में प्रवेश हो रहा है। देखिए ये कैसा झरोखा झरोखा है ये। ये झरोखा सुरक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। और ये पूरा पेड़ों के पीछे आप उस किले को फिर से आप आइए लौटते हैं हम किले के पीछे और हम आपको ले चलते हैं धीरे धीरे इन पेड़ों के पीछे से आप देख सकते हो जो किले की दुमंजिला इमारत दिख रही है, क्या शानदार इमारत है। और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए और जोड़िए और अपनी गोंडवाना की विरासत को, कोयतूरों की टेक्नोलॉजी को, कोयतूरों के वैभवशाली इतिहास को, उनके गढ़ किलों को, उनके पेनथाना को, उनके राजाओं की विद्वतापूर्ण डिजाइन को देखिए और समझिए कि आप कितने कुशल प्रशासकों के वंशज हैं। और एक वॉच टावर यहाँ था और ये वॉच टावर अभी ढह गया है, जिसका बेस आप देख सकते हैं। ये इस बेस पे इधर का हिस्सा टूट गया है दीवार का, इसलिए पूरी बाहरी बाउंड्री इसकी दिखाई पड़ रही है। और मैं इस पे से आपको थोड़ा सा पीछे बह रही नदी का हिस्सा दिखाना चाहूँगा। आप देखिए ये इधर बाहर की तरफ से ये किला और पीछे तरफ एक छोटी सी नदी बह रही है ये।
और इस नदी के, इस किले के ठीक पीछे जा रही है और किला आप यहाँ से आप किले के ये दीवार प्राचीर देख सकते हैं। ये बाहरी प्राचीर है और इस किले के बाहरी प्राचीर के अंदर जैसे आप प्रवेश करते हैं, किला दिखाई पड़ता है, जो विशाल किला है। अपनी खूबसूरती के लिए हाटा का किला बहुत मशहूर है। और अभी तक मैंने जितने भी किले घूमे हैं, विज़िट किए हैं, उनमें से ये सबसे बेहतरीन और सबसे अच्छी स्थिति में है किला। मैं आपको इसके पूर्वी मुख्य द्वार को दिखाता हूँ, जहाँ पर कि ये पूर्वी और दक्षिणी टावर है और इससे यहाँ का सामने का हिस्सा नगर महापालिका ने कब्जा कर रखा है, जिसमें एक वाटर की टंकी बना रखी है, ठीक उसके सामने इसकी खूबसूरती को नष्ट करने के लिए। देखिए आप, ये देखिए कैसे हमारे किले गढ़ों को बर्बाद करने, उनकी खूबसूरती को नष्ट करने का इंतज़ाम किया गया है। इतने खूबसूरत, मैं कहूँगा कि महा, मध्य प्रदेश के सबसे खूबसूरत किले को इस तरह से कितनी बदनुमा स्थिति में लाके खड़ा कर दिया गया। और बात यह है कि कोई और करता तो बात बनती। ये काम कर रही है यहाँ की नगर महापालिका, जिसने उसके ठीक सामने आप देखिए कचरों का ढेर और एक बाउंड्री और एक टंकी बना करके उसके मुख्य द्वार की पूरी भव्यता को खत्म कर रखा है। जो किला अपनी इतनी खूबसूरत स्थिति में हो, इतनी बेहतरीन नक्काशी के लिए जाना जाता हो, आप उसकी स्थिति खुद स्वयं देख सकते हैं कि यहाँ के सुरक्षित करने वालों ने इसकी क्या गति बना रखी है। और आप देखिए, फिर से मैं आपको इसी दीवार पर चल, चलते हुए दिखा रहा हूँ, यह किला कितना खूबसूरत और कितना बढ़िया है। ये किले की विशालता, इसकी सुरक्षा का अंदाज़ा इस तरह से देखिए कि इसके किसी भी कोने में आप खड़े होकर देख सकते हैं कि पूरे शहर में कौन कहाँ से आ रहा है। थोड़ा ऊंचाई पर है शहर, इसके नीचे है। अब देखिए, मैं अब पूर्वी दक्षिणी छोर पे आ गया हूँ और इस छोर से आप इस किले की हाइट देख सकते हैं मुख्य द्वार की। तो मैं आपको जूम करता हूँ और यहाँ से देखिए आप, ये मुख्य द्वार है। आप सोच सकते हैं आपके सामने जो मुख्य द्वार है कितना विशाल, कितना भव्य है और कितना रोमांचित करता है कि हमारे पूर्वज, हमारे, हमारा इतिहास कितना गौरवशाली है और जो कि आज हमारे अपने ही लोगों की निगाह में नहीं आ पा रहा है, क्योंकि इनका प्रचार प्रसार, इनकी सुरक्षा, इनका संरक्षण <clears throat> नहीं किया जा रहा है। और अगर इनकी सुरक्षा संरक्षण किया जाए तो इले, ये किले महल आने वाले वर्षों में गोंडवाना की अमर कहानी, अमर गाथा कहते रहेंगे।
ज़रूरत है आज कोयतूरों को अपने इस वैभवशाली इतिहास को पढ़ने की, जानने की और देखने की। आइए मैं आपको इसके थोड़ा सा करीब ले चलता हूँ और इसकी खूबसूरती से आपको वाकिफ़ कराता हूँ। देखिए कि कुछ कंस्ट्रक्शन के लिए जब पिलर लाए गए रहे होंगे, वो पिलर कितने खूबसूरत रहे होंगे और कितने भारी हैं, कैसे इनको काटा गया होगा, कैसे यहाँ तक लाया गया होगा। आज भी प्रांगण में ये लोहे के नहीं हैं, काठ की नहीं हैं, ये पत्थर की सिल्लियाँ हैं, पत्थर के बीम हैं। देखिए इतने विशाल पत्थर के बीम रखे गए हैं जिनको फर्दर निर्माण के लिए सोचा गया होगा। बाहर देखिए झरोखे बने हैं, क्या खूबसूरत झरोखे हैं, जहाँ से रानी या राजा बाहर से दुनिया के अपनी फरियादियों के आने वाले समाज के लोगों की बातें सुनते थे, खड़े होके प्रजा नीचे होती थी। और ये सुरक्षा के जो छिद्र हैं वो हर जगह आपको दिखेंगे, चारों तरफ महल में सुरक्षा छिद्र दिखेंगे। और ये दीप जलाने के लिए जो झरोखे आप देख सकते हैं मुख्य द्वार पे, ये मुख्य द्वार है। चूँकि मैं लेट हो गया तो इसलिए हम अंदर तो नहीं जा पा रहे हैं, लेकिन इस किले के मुख्य द्वार तक हम जरूर आ गए हैं। और आप देख सकते हैं इस किले के अंदर बहुत ही बेहतरीन स्थिति में किला अंदर है। पूरा महल, उनका पूरा आंगन, पूरा रसोइयाँ, उनका स्नान गृह, उनके रानी महल, उनके नौकरों के जो स्थान है रहने के, वो सब सुरक्षित हैं। इधर देखिए सामने से दूसरा जो बारजा है जिसपे कि खड़े होके झरोखे बने हैं, जिसपे राजा रानी या उनके जितने भी शुभचिंतक थे यहाँ से अपनी प्रजा का हाल जानते थे। और अब अगर सामने से मैं आपको दिखाना चाहूँ किले की भव्यता, तो आप देख सकते हैं कि ये, ये मुख्य द्वार है और मुख्य द्वार का ये सामने का हिस्सा है इस महल का। ये किसी ऊंचे पहाड़ पे नहीं है और मैं कह सकता हूँ कि ये एक समतल इलाका है जिसपे ये किला है, जिसके पिछले छोर पे एक छोटा सा नाला या नदी है। और इसका ये अब पूर्वी आपने देख लिया, दक्षिणी देख लिया, अब आपको मैं इसके उत्तरी छोर पे ले सक चलता हूँ। ये आप उत्तरी छोर के जो टावर है, वॉच टावर या जिसे बुर्ज कहते हैं, ये उत्तरी पूर्वी बुर्ज है और किले का हिस्सा। और आप इस धीरे धीरे आप मैं को आपको उधर ले चलता हूँ। आप देखिए ये उत्तरी छोर है इस किले का, जहाँ के यहाँ पर भी झरोखे बने थे जो शायद टूट गए थे या सुरक्षा की दृष्टि से उन्हें बंद कर दिया गया है। ये किला आज लोगों की निगाह में नहीं आ पा रहा है क्योंकि इसको हमेशा बंद रखा जाता है।
कोयतूर देव रमण भलावी जी, सब कुछ सरकार के भरोसे नहीं छोड़ा जा सकता। इसलिए हमें आपको इसके ऊपर खुद काम करना होगा। अब देखिए बाहर से अगर आप देखें एक उत्तरी छोर पे एक रास्ता है और जो इसके अंदर से टावर पे चढ़ने के लिए सीढ़ियाँ अंदर से बनी हुई हैं जिसको ऊपर जाते हैं। और ये पीछे का एक और हिस्सा है देखिए। और ये पीछे आप देख रहे हैं प्राचीर, इस जंगल के इधर का हिस्सा अवैध लोगों से ने कब्जा कर रखा है और इसके बहुत सारे बाउंड्री कर ली गई इसके पूरे हिस्से को। और ठीक वैसा ही एक जो पहले वहाँ बना था, आपको मैंने बताया था कि मर्यादों के किले में ठीक वैसी ही एक संरचना यहाँ पर मिलती है। और ये पश्चिमी सुरक्षा दीवार है और इस पश्चिमी सुरक्षा दीवार के सहारे आप देख सकते हैं। अब हम आपको पश्चिमी और उत्तरी टावर के पास ले आए हैं और यहाँ से आप किले का पश्चिमी हिस्सा देख सकते हैं जो कितना खूबसूरत है। तो आप इन्हें चारों तरफ से इस किले को देख लिया और देखा कि किला कितनी खूबसूरत स्थिति में आज बरकरार है। प्रिंस कुमार जी, ये किला हाट्टा राजे का किला बोला जाता है जो संग्राह के बावन गढ़ों में से एक है। यह किला दामोह से, दामोह जिले में हाट्टा बाजार में स्थित है अभी और बावन गढ़ों में से एक गढ़ था। इसके बारे में विस्तार से मैं आपको लिखूंगा। अभी आप केवल इस किले के एक झलक देख लीजिए और इसके विस्तृत जानकारी मैं आपको दूंगा। तो इस तरह से हम आप लोगों से निवेदन करेंगे, गोंडवाना की इस विरासत को, गोंडवाना की इस वैभव को आप सभी लोग अपने इष्ट मित्रों, अपने रिश्तेदारों और अपने चाहने वालों तक शेयर करें और उनसे बोलें कि वो अपने बच्चों को, परिवार को खुद आकर के अपनी वैभव को, अपने गौरवशाली इतिहास को खुद अपनी आंखों से देखें और महसूस करें कि गोंडवाना की आज जो स्थिति है और उसका जो पुराना इतिहास है, दोनों में कितना अंतर आ गया है। तो आइए अब हम आपसे विदा लेते हैं और फिर अगले किले के लिए आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। तब तक मैं आपसे सभी को फिर से एक बार सेवा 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 जोहर करता हूं और धन्यवाद देता हूं कि आप हमसे इतनी देर तक जुड़े रहे और अपने किले के बारे में जानकारी लेते रहे। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। सेवा जोहार। डॉक्टर सूरज धुर्वे।